नमस्कार, Bharat Tv में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय। हमारे साथ में मनोज चौहान जी हैं। अगर इनके बारे में बताऊं तो शाहदरा बार एसोसिएशन में ऑनरी सेक्रेटरी की पोस्ट पर हैं और अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि लोक अदालत के विषय में आप सबके बीच में, चाहे वो सोशल मीडिया के तहत आई हो खबर या फिर न्यूज़पेपर के द्वारा आई हो, एक लोक अदालत अदालत चलने जा रही है, उसके विषय में जानेंगे और क्यों एसबीए ने यानी कि शाहदरा बार एसोसिएशन ने इसका विरोध किया, इस सब के बारे में चर्चा करेंगे मनोज जी के साथ। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Bharat Tv में।
नमस्कार।
सर, क्या है लोक अदालत, पहले उसके विषय में बताएं।
देखिए, अभी एक डीएलएसए का एक नोटिफिकेशन आया दो तीन दिन पहले कि जो लोक अदालत, जो ट्रैफिक की लोक अदालत है, वो घर घर लोक अदालत के नाम से होगी और वो अलग अलग पार्क में, कॉलेजेस में या किसी अलग अलग सेंटर में वो आयोजित की जाएगी।
जी।
कोर्ट में वो आयोजित नहीं की जाएगी। जब तक आज तक का इतिहास है कि जितनी भी लोक अदालत हैं या जो भी मैटर हैं वो कोर्ट में होते हैं, क्योंकि लीगल फैटर्निटी से जुड़े हुए हैं। अब जब ये नोटिफिकेशन आया कि ये लोक अदालत घर घर होगी, तो इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान, सबसे ज़्यादा परेशानी वकीलों को होगी, लिटिगेंट को भी होगी कि एक इंसान तीन तीन दो दो जगह कहाँ भागा फिरेगा, दूसरा एडवोकेट किस तरीके से वहाँ जाएंगे।
जी।
तो हमारे पास कम से कम 400-500 एडवोकेट्स का साइन होके एक लेटर आया, शिकायत आई। हम उसके बाबत डीएलएसए सेक्रेटरी साहब से मिले, अपने डीजे साहब से मिले तीनों।
जी।
और उसके बाद कल, क्योंकि मैं अभी कोऑर्डिनेशन कमेटी एक हमारी बनी हुई है पूरी Delhi की, मैं इसमें अभी सेक्रेटरी जनरल था लास्ट टेन ईयर में।
जी। जी। जी।
अब इस समय उसमें नसियार साहब चेयरमैन हैं और मिस्टर राकेश वो कोचर वो आपका ये चाहर साहब जो हैं वो सेक्रेटरी जनरल हैं। कल हमारा आपस में डिस्कशन हुआ और आज हमने पटियाला हाउस में जो सेंट्रल इनका वो है डीएलएसए का, वहाँ पर एक मीटिंग का आयोजन किया।
जी। जी। जी।
बड़ी बहुत बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे हुए, एडवोकेट इकट्ठे हुए।
जी।
हमारी आपस में मीटिंग हुई, क्योंकि उसका हम विरोध कर रहे थे लोक अदालत का। हमने यहाँ पंपलेट्स भी बनवा दिए, बैनर भी लगवा दिए और हम उन लोक अदालत को नहीं चलने देते। लेकिन वहाँ अरोड़ा साहब हैं जो उसके डीएलएसए के इंचार्ज हैं, उन्होंने हमारी बात सुनी, बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने हमें अप्रिशिएट किया।
जी।
और अब ये तय हुआ है कि 66 छियासठ जो बेंचेज हैं वो district courts, all over district court जो Delhi में है छः, उनमें ये लोक अदालत लगेगी और बाकी के काउंटर जहाँ पर फिक्स हैं वो लगेंगे।
जी। जी।
तो इससे क्या होगा कि जो एडवोकेट्स के अपने पर्सनल चालान हैं या उनकी फैमिली के चालान हैं, वो यहाँ पर कोर्ट में डिस्पोज ऑफ हो सकते हैं।
सर, जैसा कि आपने ये सारी चीज़ें समझाई और ज़ाहिर सी बात है हमारे व्यूअर्स ये चीज़ें समझ रहे हैं। सर, अगर ये पूरी प्रॉपर तरीके से चलती हैं तो कितना फ़ायदा मिलेगा जनता को और आपको कितना उससे नुकसान हो सकता है?
देखिए, हमें एक एश्योरेंस और मिली है कि भविष्य में कभी भी लोक अदालत का आयोजन बाहर नहीं किया जाएगा।
जी। जी।
ये भी आज हमें एश्योरेंस मिला है, आश्वासन मिला है और हम बड़े आभारी हैं अरोड़ा जी के।
जी।
देखिए, अगर कोई भी लीगल फ्रेटर्निटी से संबंधित कोई चीज़ है, अगर वो लोक अदालत हो या और भी चीज़ हो, वो अगर कोर्ट के बाहर लगती है तो उसका कोई भी मायने नहीं रखता है।
जी।
उससे बहुत सारी परेशानी। देखिए, कोर्ट एक ऐसी चीज़ है, अब KarkardoomaCourt है तो आसपास के जितने हैं उन्हें पता है कि हाँ कोर्ट में जाना है।
जी।
और जो नोटिफिकेशन डीएलएसए ने भेजा, वो नोटिफिकेशन हर इंसान को नहीं मिल पाएगा कि लोक अदालत का वेन्यू कहाँ पर है।
जी।
एक वेन्यू फिक्स है कि KarkardoomaCourt है या तीस हजारी कोर्ट है, पटियाला हाउस कोर्ट है, लोक अदालत लगी हुई है। जो भी लिटिगेंट हैं, जिनके भी चालान है या कोई और मैटर है, वो सीधे कोर्ट में आएंगे।
बिल्कुल।
और जब हमें यही नहीं मालूम होगा लिटिगेंट को कि हमारा सेंटर कहाँ पर है, हमें कहाँ जाना है, तो वो बेचारा धक्के खाएगा, कभी इस सेंटर पे जाएगा, कभी वहाँ इंक्वायरी करेगा।
जी। बिल्कुल।
और आपको पता ही है कि डीएलएस से अगर लोक अदालत लगेगी तो सारे नंबर भी बिजी होंगे या सारी चीज़ बिजी होंगे लोग तो वो आ नहीं पाएंगे।
जी। जी।
तो बहुत ज़्यादा नुकसान बाहर है और ये हमें वहाँ से आश्वासन मिला है कि भविष्य में कोई भी लोक अदालत का आयोजन वो लोग बाहर नहीं करेंगे।
जी। सर, वकील होने के नाते एक सिंपल सा सवाल, क्योंकि कानून की बात करें तो बहुत टफ क्वेश्चन या टफ बातें हमारे कानून में लिखी हुई हैं जो आम तौर पर आम पब्लिक नहीं समझ पाती है, जो सिर्फ वकील या फिर जज समझते हैं क्योंकि कानून उनके हिसाब से। सर, अगर एक साफ शब्दों में इजीली एक आम जनता की बात पूछूं कि बड़ी देर हो जाती है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख आती चली जाती हैं, क्या लगता है हमारे न्यायालय में और क्या न्याय प्रक्रिया में क्या सुधार वकील होने के नाते आपकी तरफ से होने चाहिए?
देखिए, लास्ट एक साल लगभग कोरोना काल में चला गया।
जी।
हमारी एग्जीक्यूटिव पूरे कोरोना काल में यहाँ आई, घर घर राशन वकीलों को बांटा, जो भी मदद जिसकी हो सकती थी, दवाई वगैरह वो सब चीज़ हमने बांटी।
जी। जी।
मई में ये लोक जो आपका लॉकडाउन है ये खुल गया, लोग बाग घरों से निकलने लगे, कोर्ट नहीं खुल पाए।
जी। नहीं खुले।
हमने कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग की और बड़े सख्त लहजे में हाई कोर्ट को बताया, तब 25% कोर्ट खुली, लेकिन उससे भी कोई फ़ायदा नहीं।
उसके बाद फिर कोऑर्डिनेशन कमेटी और बार काउंसिल ऑफ Delhi की एक मीटिंग हुई।
जी।
उसमें जब हम लोगों ने मीटिंग की और अपना प्रपोजल सब रखा चीफ साहब को, तो 50 परसेंट कोर्ट ओपन की गई।
जी। जी।
देखिए, आज भी न्याय कहाँ मिलेगा? आप देखिए, स्कूल वो खुल रहे हैं, सिनेमाघर खुल गया, मार्केट खुल गया, हर चीज़ खुल गई, फिर कोर्ट ही क्यों?
जी। बिल्कुल।
आप ये लगाएं कि अगर किसी भी लिटिगेंट की डेट कोरोना काल में या बीच में लॉकडाउन में रही है, वो सीधी आठ आठ महीने दस दस महीने बाद की पड़ी है और वो भी इफेक्टिव डेट नहीं होगी।
जी।
हम ये कहते हैं कि आप फिजिकल खोलो, उससे लिटिगेंट जितना आपकी पेंडेंसी है जिसको न्याय तो मिले।
हम्म। जी।
अब आप ये लगाएं कि कितने लोगों के मेंटेनेंस जो बेचारी कुछ नहीं कर रही हैं, उनकी मेंटेनेंस रुक गई, 138 के मैटर रुक गए जिनकी पेंडिंग थी, लोगों का काम बिल्कुल ठप हो गया।
काम बिल्कुल ठप हो गया।
तो अब जुडिशरी को ये सोचना चाहिए, हाई माननीय हाई कोर्ट और माननीय सुप्रीम कोर्ट को सोचना चाहिए कि पूरा फिजिकल खोले जिससे ये पेंडेंसी ख़त्म हो और सब लोगों को न्याय मिले।
बिल्कुल, मनोज जी को आपने सुना और जनता भी यही चाहती है कि न्याय मिले और जो वकील हैं वो भी आप ही के लिए प्रयासरत रहते हैं, क्योंकि हम में से काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं कहीं ना कहीं जो वकालत के क्षेत्र में आगे बढ़ते जा रहे हैं। हम भी ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे या हमारा कोई जान पहचान का उससे वकालत की जाए, तो कहीं ना कहीं वकालत ऐसी चीज़ है जो कि न्याय दिलाने में भरपूर भूमिका निभाती है। और लोक अदालत की बात है तो इस पर भी हम देखेंगे कि आने वाले समय में इसका क्या प्रभाव पड़ता है।